Welcome back guys, X Empire की लेटेस्ट अपडेट्स आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूं। और अब आपका जो एनएफटी है वो एक्स टोकन में कन्वर्ट होने जा रहा है और इसमें डिटेल आपने जानने के लिए पूरी वीडियो देख लेना यार, फिर आपकी कोई चीज़ मिस नहीं होगी। अगर आपकी कोई चीज़ मिस हो जाती है फिर आपको कमेंट करना पड़ता है कि इस चीज़ की समझ नहीं आई। तो वीडियो आप पूरी देख लो कि आपकी सारी चीज़ें जो है ना वो क्लियर हो जाएंगी। तो अभी आप देख सकते हैं मेरा x empire का जो एयर ड्रॉप है इसमें एक लाख छियासठ हज़ार टोकन है और यहाँ पे मैंने बिट गेट एक्सचेंज जो है मैं लगा चुका हूँ। और आज बाईस अक्टूबर है तो कल तेईस अक्टूबर है, तो कल से पहले पहले आपने अपनी एक्सचेंज यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। अगर आपने अपनी एक्सचेंज चेंज करनी है तो रीसेट विदड्रॉल ऑप्शन पे जाएंगे, वहाँ से आप अपनी एक्सचेंज जो है वो चेंज करके कोई और भी लगा सकते हैं। और जो एक्सचेंज पे अगर आपने सेंड करनी है तो उसमें आपको गैस फी कोई नहीं देनी पड़ेगी। और जिस एक्सचेंज के ऊपर आपने एक्स टोकन का विदड्रॉल लेना है, इसका एयर ड्रॉप लेना है, उधर से एक्स टोकन का टोन की ब्लॉकचेन के ऊपर, टोन नेटवर्क के ऊपर आपने एड्रेस लेना है और अपना यूज़र आईडी डाल के यहाँ पे आपने अपनी एक्सचेंज को कंफर्म कर देना है। और यहाँ पे ट्वेंटी फोर ऑफ अक्टूबर को हमारा जो एयर ड्रॉप है हमें एक्सचेंज के अंदर शो हो जाएगा, ठीक है। अच्छा जी, अब जिन लोगों ने भी एनएफटीज़ को मिंट किया हुआ है तो आप अपने एनएफटीज़ को एक्स टोकन में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उसमें तीन बड़े इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं और इनकी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स भी है जो आपको पता होनी चाहिए और इसमें आपकी मिस्टेक नहीं आपने करनी, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला स्टेप ये है कि आपका जो एनएफटी है वो ये जो ऊपर आपको एड्रेस नज़र आ रहा है नंबर एक के ऊपर लिखा हुआ है send NFT voucher to this address. तो ये जो नीचे आपको एड्रेस नज़र आ रहा है एक नंबर के, तो यहाँ पे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो ये वाला एड्रेस है ये कॉपी हो जाएगा। इसके ऊपर आपने अपना एनएफटी सेंड करना है, ठीक है। और जब आप अपना एनएफटी इसके ऊपर सेंड कर देंगे तो चौबीस घंटे के अंदर अंदर एनएफटी के जो एक्स टोकन है जो कि उनहत्तर हज़ार टोकन है वो आपके इस वॉलेट के अंदर आ जाएंगे, ठीक है। और जो एनएफटी के अगेंस्ट आपको एक्स टोकन मिलेंगे वो वाले टोकन आपके एक्सचेंज के ऊपर सेंड नहीं होंगे, वो आपको ऑन चेन उसका विदड्रॉल लेना पड़ेगा। ऑन चेन का क्या मतलब है, जो भी आपका टोन कीपर का वॉलेट है या बिटगेट का वेब थ्री का वॉलेट है उसके ऊपर आप इसका विदड्रॉल ले सकेंगे जो आपके एनएफटी के एक्स टोकन होंगे, ठीक है। तो अगर आप चाह रहे हैं कि सारे टोकन आपको एक्सचेंज पे मिल जाएं तो एनएफटी वाले टोकन आपको एक्सचेंज पे नहीं मिलेंगे। जिस वॉलेट से आपने अपना एनएफटी सेंड करना है ना इस एड्रेस के ऊपर, वही वाला आपका जो वॉलेट है x empire के ऊपर कनेक्ट होना चाहिए। अगर आपने किसी और वॉलेट से एनएफटी सेंड कर दिया और x empire के ऊपर आपने कोई और वॉलेट कनेक्ट किया हुआ है तो फिर आपको उस एनएफटी के अगेंस्ट एक्स टोकन नहीं मिलेंगे। तो ये आपने बहुत ख़ास ख्याल रखना है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे ना हो कि आपने एनएफटी मिंट भी कर लिया है और आपने किसी और वॉलेट के थ्रू एनएफटी सेंड कर दिया है और बाद में फिर आपके लिए मसला बने। तो एक ही आपका वॉलेट होना चाहिए जो x empire में कनेक्ट होगा, उसी से ये वेरीफाई करेंगे, उसी से आप उनको एनएफटी सेंड करेंगे और उसी एड्रेस के ऊपर वो आपको एनएफटी के अगेंस्ट एक्स टोकन सेंड करेंगे। और अगर आपने काफ़ी ज़्यादा एनएफटीज मिंट किए हुए हैं तो आप जब सारे एनएफटी के अगेंस्ट आपको एक्स टोकन मिल जाएंगे तो आप एक ही ट्रांजैक्शन ऑन चेन करें ताकि आपको एक ही ट्रांजैक्शन में आपके सारे जो टोकन हैं वो आपके ऑन चेन वॉलेट में चले जाएं और उसके बाद आप उसको एक्सचेंज कर सकेंगे, ठीक है गाइस। अच्छा, उसके बाद अभी जो x empire की पार्टनर प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें हुरम भी है, डोजीएटर्स है, स्टाफ ओनली है, मीम्स लैब है, फिर मीम मी है। तो ये जो सारे प्रोजेक्ट्स हैं ये एक्स टोकन होल्डर्स को अपने एयर ड्रॉप का थोड़ा सा हिस्सा देने वाले हैं। अब इसमें कितना कितना लोगों को हिस्सा मिलेगा और किस तरह आपने एक्स टोकन की होल्डिंग करनी है वो आपको मैं बताता हूँ। एक्स टोकन जिन लोगों ने भी होल्ड करने हैं उनको इन सारे प्रोजेक्ट्स का एयर ड्रॉप की परसेंटेज मिलेगी और वो जो आपने एक्स टोकन होल्ड करने हैं वो आपने एक्सचेंज के ऊपर नहीं करने, बल्कि वो आपने ऑन चेन वॉलेट के ऊपर एक्स टोकन होल्ड करने हैं। ऑन चेन का मतलब है कि एक्स टोकन आपको बिटगेट के वेब थ्री वॉलेट के ऊपर या टोन कीपर के ऊपर, इनके ऊपर आपको एक्स टोकन रखना है, तो फिर ही आपकी एक्स टोकन होल्डर का आपको फ़ायदा होगा, ठीक है। अगर आपने एक्सचेंज के ऊपर सेंड करके होल्ड कर लिए और आप कहें कि मुझे हुरुम का, डोजिएटर का एयर ड्रॉप की परसेंटेज मिले तो फिर आपको नहीं मिलेगी। और इसमें x empire की जो टीम है उन्होंने भी क्लियरली बता दिया कि अगर आपने ऑन चेन एक्स टोकन के होल्ड ना किए तो फिर उनको कैसे पता चलेगा कि किन लोगों ने कितने कितने टोकन होल्ड किए हैं और कितने लोगों को कितना टोकन मिलेगा। इसमें इन्होंने क्लियर बता दिया कि जिस बंदे ने ज़्यादा एक्स टोकन को होल्ड किया उनको उतने ज़्यादा इन कॉइन्स के एयर ड्रॉप मिलेंगे, ठीक है। और जितने ज़्यादा एक्स टोकन कम आप होल्ड करेंगे उतने ज़्यादा आपको कम मिलेंगे। अब इसमें आप देख लें कि ये सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं ये दो दो परसेंट तकरीबन अपनी सप्लाई एयर ड्रॉप का जो है एक्स टोकन होल्डर को देने जा रहे हैं और हमें तो कोई बहुत ज़्यादा एयर ड्रॉप के टोकन मिले नहीं x empire के, तो हम इसमें कितना ही अपना होल्ड कर लेंगे। और होल्डिंग पीरियड भी तीस दिनों का है, तो तीस दिन आपको कम अज़ कम होल्ड करना पड़ेगा और तीस दिन बाद x empire की प्राइस अगर बहुत ज़्यादा डंप होगी तो इतना ज़्यादा फ़ायदा होगा नहीं, ठीक है। तो मैं, अगर आप मेरे से पूछेंगे, मैं अपनी स्ट्रैटेजी आपको बताता हूँ। मैं तो ये सारे जितने भी मेरे पास x empire के टोकन है ये मैं सारे सेल कर दूंगा, क्योंकि मेरे पास एक तो बात ये है कि मेरे पास ज़्यादा टोकन नहीं है x empire के, थोड़े से ही हैं, और ये जो बाकी एयर ड्रॉप हमें मिलेगा उनकी भी दो परसेंट तो ऑलरेडी उन्होंने देना है, और जो बड़े बड़े होल्डर्स हैं x empire के उनको ही ज़्यादा मिलेगा, और हमें तो कोई इतना ज़्यादा x empire का एयर ड्रॉप मिला नहीं, तो हमें उन टोकन्स की भी एलोकेशन ज़्यादा नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इस वजह से मेरे ख्याल से मेरा कोई इसके ऊपर जवाब बनता नहीं है कि मैं एक्स टोकन को होल्ड करूँ। तो एक्स टोकन जब लिस्ट होगा तो मैं इसको सेल करूँगा और उसके ऊपर लाइव भी इंशाल्लाह आपके साथ आके यूट्यूब के ऊपर लाइव भी करूँगा, ठीक है गाइज। तो ये x empire के सारी अपडेट्स थी, ये मैंने आपके साथ शेयर करनी थी। और अगर अभी तक आपने अपना वॉलेट इसके साथ लिंक नहीं किया तो आप अपना वॉलेट जल्दी से इसके ऊपर लगा लें। तेईस तारीख कल है और चौबीस को इसकी लिस्टिंग शुरू हो जानी है, तो लिस्टिंग से पहले पहले आप अपनी एक्सचेंज लगा लें ताकि जब चौबीस को इसकी लिस्टिंग हो तो आप अपने टोकन को सेल करके जितने भी पैसे आपको मिलेंगे वो आप बाकी ऐप्स में यूज़ कर सकते हैं। तो इस हवाले से मजीद अपडेट्स आपके साथ शेयर करता रहूँगा। तो अंटिल माय नेक्स्ट वीडियो अपना ख्याल रखें, टेक केयर, पीस आउट।